चलिए जी, thank you so very much for coming back. मेरा नाम है Sunil Adhikari और आप देख रहे हैं Spoken English Classes. कैसे हैं बच्चे लोग सारे? चलिए जी, डे 43 में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज फिर हम पांच नए वोकेबलरी डेवलपमेंट वर्ड्स लेके हाजिर हैं बच्चों के सामने। चलिए पहला वर्ड डिस्कस करते हैं जो कि है contribution. C O N T R I B U T I O N. Contribution मतलब होता है दान करना, बोलते हैं कंट्रीब्यूट करना चाहिए। जब भी कुछ भी आपदा होती है, जब भी कोई भी मिसफॉर्च्यून होता है किसी के साथ भी, तो हमें एफर्टली सबको कंट्रीब्यूट करना चाहिए। पैसों से हम कंट्रीब्यूट कर सकते हैं या फिर हम किसी भी तरीके से किसी की हेल्प कर सकते हैं। तो कंट्रीब्यूशन मतलब होता है दान करना, पुण्य करना, राइट। अगर सिनोनिमस की बात करें तो डोनेशन है, गिफ्ट है, बेनिफिकेशन है, राइट, बेनिफेक्शन बोल सकते हैं इसको, ग्रांट है, G R A N T grant है, right. So these all are the synonymous of contribution, right. आपने देखा होगा कि आ, आप बर्थडे पार्टी ऑर्गेनाइज करते हैं या फिर कोई भी पार्टी के लिए जाते हैं तो बोलते हैं हम कंट्रीब्यूट कर कर हम पैसे अरेंज कर लेंगे, राइट। कंट्रीब्यूट क्या होता है? छोटे छोटे पोर्शंस में जो भी हर पर्सन जो भी उस ग्रुप में शामिल होता है वो जब मदद करता है, that is called contribution, right. Example की बात करें, small contribution can lead to big changes. छोटे छोटे कॉन्ट्रीब्यूशन भी बड़े चेंजेस ला सकते हैं किसी की लाइफ में, या भाई ट्रू है ना ये। अगर हम किसी भी रिलीफ फंड के लिए कंट्रीब्यूट करते हैं तो अगर एक एक रुपए भी देंगे तो इंडिया में इतने सारे जनसंख्या है, पॉपुलेशन है, तो करोड़ों रुपए इकट्ठा हो जाएंगे, राइट। तो small contribution can lead to big changes. Am I making sense? हो रहा है बच्चों clear? Okay, let's move on to the word number two, that is controversial. C O N T R O V E R S I A L. Controversial होता है विवादास्पद। विवादास्पद मतलब होता है कोई ऐसी चीज जो कि बहुत कंट्रोवर्सी क्रिएट कर रही है, मतलब ये नेगेटिव वर्ड है। वैसे कि नेगेटिव हम इसको फ्रेम ऑफ माइंड में यूज में लेते हैं, जहां पर जो भी चीज़ है वो आ, जैसी थी उसको थोड़ा बिगाड़ के पेश करा गया है, ऐसी आ, मतलब उसको इतनी अफवाह में तब्दील कर दिया गया है जो आ, किसी भी पर्सन के लिए ठीक नहीं है, राइट। उससे डिबेटेबल हो सकता है वो इशू। इसके सिनोनिमस देखते हैं फिर आपको थोड़ा बहुत क्लियर हो जाएगा। देखिए, कॉन्टेंटियस होता है, राइट, डिस्प्यूटेड होता है, डिबेटेबल है, आर्ग्यूएबल है और ऑकवर्ड है, राइट। कोई भी ऐसी सिचुएशन कंट्रोवर्शियल मैटर हो सकता है जब आपको किसी पर्सन के बारे में नहीं बोलना चाहिए था पब्लिक और आपने उसको बोल दिया है पब्लिकली, या फिर आपकी कोई रिकॉर्डिंग लीक हो गई है जिसमें आपने किसी की बुराई करी थी, या कोई ऐसी क्लिप है जो कि कंट्रोवर्शियल है वो रिलीज हो जाती है सोशल मीडिया में, that becomes a controversial topic, right. आप किसी के बारे में कुछ गलत बोल देते हैं जो कि पूरी दुनिया भर में फैल जाता है, that becomes a controversial topic, right. Antonyms की बात करें तो एग्रीएबल होगा, अनडाउटेड होगा, पीसफुल होगा। ये सारे क्या है, कंट्रोवर्शियल के एंटोनमस हैं। एग्जाम्पल की बात करें तो the meeting ended in controversy with allegation of corruption. कोई मीटिंग थी जो कि कंट्रोवर्सी में एंड हुई और एंड uh, क्यों हुई? क्योंकि जो पर्सन होंगे उस पर करप्शन का एलिगेशन या चार्ज लग चुका था। That means uh, जिन लोगों uh, के पास आप मीटिंग करने गए थे, uh, आपको बिटवीन द मीटिंग या स्टार्टिंग ऑफ द मीटिंग पता लग गया कि भैया इसमें करप्शन के चार्जेस लगे हुए हैं या जिन लोगों के साथ मैं मीटिंग करने वाला हूँ वो लोग ठीक नहीं हैं, तो थोड़ी बहुत कंट्रोवर्सी वहाँ पर कंट्रोवर्सी वहाँ पर क्रिएट हो चुकी है या हो गई है, जिसकी वजह से जिसकी वजह से वो मीटिंग बीच ही में तोड़नी पड़ी या ख़त्म हो गई। पूरा बच्चों क्लियर? चलिए सेकंड वर्ड के बाद थर्ड वर्ड देखते हैं आज का, वो है convene, C O N V E N E. Convene मतलब होता है बच्चा ऑर्गेनाइज करना, हिंदी में बोलेंगे आयोजित करना, राइट। जैसे कि असेंबल, बहुत सारे लोगों को असेंबल करना एक जगह, ऑर्गेनाइज करना कोई भी चीज़, गैदर करना, यूनाइट करना, समन करना, राइट। <clears throat> एक समिट होता है जहां पर बहुत सारे जो लीडर्स होते हैं वो इकट्ठा होते हैं, that is a part of a convene, right. Antonyms की बात करें तो सेपरेट, अलग अलग, डिवाइड करना, डिस्पर्स करना, भीड़ को हटाना, तो ये सारे इसके उल्टे वर्ड्स होंगे, अपोजिट वर्ड्स होंगे। एग्जाम्पल की बात करें, we are planning to convene a meeting of the members, मतलब हम आयोजित कराना चाह रहे हैं हमारे जो मेंबर्स हैं उनकी एक मीटिंग, तो ये सिंपल साइज का एग्जाम्पल हो चुका है। चलिए फोर्थ वर्ड्स की तरफ हम डिस्कस करेंगे जो कि है कन्वीनियंट, सुविधाजनक बोलते हैं कि यार बहुत कन्वीनियंट हो चुका है। ऑनलाइन प्लेटफॉर्म की वजह से, ऑनलाइन स्पेस की वजह से, इंटरनेट की वजह से अब हमें शॉपिंग करना, अब हमें बिल पेमेंट करना, अब हमें आ, कोई भी चीज़ घर अपने मंगाना, होम डिलीवरी करवाना, चाहे से कोई भी हाउस होल्ड सामान है, एसेंशियल गुड्स हैं, वो बहुत ईजी हो गया। तो हम क्या बोलेंगे, that becomes that thing has become a convenient to us, right. Synonymous की बात करें तो सुटेबल, अप्रोप्रिएट हो गया, हेल्पफुल है, कंड्यूसिव है और टाइमली है, राइट। अगर एंटोनमस की बात करेंगे तो वही बैड हो गया, इनअप्रोप्रिएट हो गया, डिसएडवांटेजियस हो गया, हार्मफुल है, हर्टफुल है, यूजलेस है, तो ये सारे क्या है, कन्वीनियंट के एंटोनमस हैं। It is very convenient now to pay the bills online. जी हाँ, अब बहुत ईजी हो गया है कि हम घर बैठे बैठे ही लाइन में लगने की भी ज़रूरत नहीं है, हम अपने मोबाइल के पेमेंट हो सकता है, हम अपने गैस सिलेंडर्स के रिफिलिंग हो सकता है, हम अपने पानी के, बिजली के जो बिल्स वगैरह होते हैं, हाउस होल्ड जो बिल्स होते हैं, वो भी हम ऑनलाइन अब पे कर सकते हैं, राइट। चलिए let's move on to the fifth word, that is convicted. C O N V I C T E D. Convicted मतलब होता है बच्चे लोगों अपराधी, राइट। uh, कोई भी uh, जो सजा काट के आ रहा है या सजा काटने जा रहा है उसको कन्विक्ट, राइट। जो विक्टिम है हम उसको भी कन्विक्टेड बोल सकते हैं, अपराधी को, राइट।
इम्प्रिजन बोल सकते हैं, सेंटेंस, डिक्लेयर गिल्टी, जो दोषी साबित हो चुका है, डिक्लेयर गिल्टी मतलब, राइट। एंटोनमस की बात करें तो फ्री करना, लिबरेट करना, रिहा करना, उसको जिस आ, सज़ा के लिए उसको सज़ा मिली थी, जिस गुनाह के लिए, अब उसको फ्री कर दिया गया है, लिबरेट कर दिया गया, तो इसका क्या होगा, एंटोनमस होगा। एग्जाम्पल की बात करें, Johnny was convicted of the murder of his friend. Johnny जो थे, किसी का नाम होगा, उनको जेल में बंद कर दिया या उनको पकड़ लिया गया। क्यों? क्योंकि उन्होंने अपने फ्रेंड का मर्डर कर दिया था। He was convicted by the police for the murder of his friend. हो रहा है बच्चों क्लियर? तो ये थे आज हमारे पांच वर्ड्स। क्विकली जल्दी से हम पांच वर्ड्स का रिवाइज कर लेते हैं, कौन कौन से वर्ड्स आज हमने डे 43 में पढ़े हैं। पहला था कंट्रीब्यूशन, होता है दान करना, पुण्य करना। कंट्रोवर्शियल, कोई भी विवादास्पद टॉपिक जिसके बारे में नहीं बोलना चाहिए था और आपने बोल दिया है और हर लोगों को पता लग गया है और उसमें क्रिटिसिज्म आ रहा है, कोई फेवरेबल भी बोल रहा है, कोई नेगेटिव बोल रहा है, that is called controversial, right. Third word था कन्वीन। कन्वीन मतलब होता है आयोजित करना, ऑर्गेनाइज करना। फोर्थ वर्ड था कन्वीनियंट, सुविधाजनक, इजी होना, कोई भी चीज़ आपके लिए आसान जब बन जाती है तो that thing becomes convenient, right. Then you have a word called convicted, अपराधी को जब सजा मिलती है, जब पकड़ लिया जाता है, that is the word called convicted. हो रहा है बच्चों क्लियर? तो ये थे आज के पांच वर्ड्स, उम्मीद कर रहा हूं आपको पसंद आए होंगे। आ, इस सेशन का डे 43 का आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं हमारे टेलीग्राम ग्रुप से, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Thank you so very much for watching.